Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Pgt Hindi 2022 क्लास टू के बारे में। इससे पहले हमने एक क्लास को लगा लिया है, अगर अभी तक आपने उसे नहीं देखा है तो आप उसे भी देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसी के साथ अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ नहीं जुड़े हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हो, उसका लिंक भी आपको दे दिया गया है। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पर जो पहला महत्वपूर्ण पॉइंट है वो है डॉक्टर ब्रियाणी ने स्वयंभू को अपभ्रंश का कालिदास और पुष्पदंत को भवभूति कहा है। आपको याद रखना है किसने कहा है ये सब, डॉक्टर ब्रियाणी ने। स्वयंभू को क्या कहा है? स्वयंभू को कहा है अपभ्रंश का कालिदास और पुष्पदंत को भवभूति। आपसे प्रश्न ये भी बन सकता है कि जो अपभ्रंश का कालिदास किसे कहा जाता है, तो अपभ्रंश का कालिदास कहा जाता है स्वयंभू को, और अपभ्रंश का भवभूति किसे कहा जाता है, तो ये पुष्पदंत को कहा जाता है। आपको ये याद रखना है, ये टॉपिक महत्वपूर्ण है, यहाँ से हमेशा प्रश्न बनते हैं। अगला मुख्य पॉइंट है, नमी साधु ने अपभ्रंश के तीन भेद माने हैं। याद रखिए, नमी साधु ने अपभ्रंश के कितने भेद माने हैं, तो ये माने हैं तीन। और कौन कौन से हैं वो? पहला है उपनागर, दूसरा है आभीर और तीसरा है ग्राम्य। नमी साधु ने अपभ्रंश के तीन भेद माने हैं, उपनागर, आभीर और ग्राम्य। अगला है डॉक्टर याकोबी के अनुसार अपभ्रंश के चार भेद हैं। तो देखिए, नमी साधु ने तीन माने थे और डॉक्टर याकोबी ने माने हैं अपभ्रंश के चार भेद। और कौन कौन से हैं? पहला होगा पूर्वी अपभ्रंश, दूसरा होगा पश्चिमी अपभ्रंश, तीसरा होगा उत्तरी अपभ्रंश और चौथा होगा दक्षिणी अपभ्रंश। इन्होंने चार दिशाओं पर उत्तर, पूर्व, पश्चिम और दक्षिण पर अपभ्रंश के भाग निर्धारित किए हैं। इसी प्रकार आगे डॉक्टर तगारे हैं, इन्होंने भी अपभ्रंश के तीन भेद माने हैं। तो आपको याद रखना है दो हैं, एक तो नमी साधु हो गए, दूसरे डॉक्टर तगारे हो गए। इन्होंने अपभ्रंश के तीन तीन भेद माने हैं। तो जो डॉक्टर तगारे के अपभ्रंश के भेद हैं उन्हें देख लेते हैं, पूर्वी अपभ्रंश, पश्चिमी अपभ्रंश और दक्षिणी अपभ्रंश। इन्होंने जो उत्तरी अपभ्रंश को अपभ्रंश के अंतर्गत स्थान नहीं दिया है। आगे है डॉक्टर नामवर सिंह, ये है सबसे महत्वपूर्ण। तो जो डॉक्टर नामवर सिंह हैं इन्होंने अपभ्रंश के दो ही भेद माने हैं, याद रखिएगा इसको, महत्वपूर्ण है ये। इनके जो दो भेद हैं उन्हें देख लेते हैं, एक तो होगा पूर्वी अपभ्रंश और दूसरा होगा पश्चिमी अपभ्रंश। ये हैं पूर्वी और पश्चिमी, इनके दो हैं।
इसके पश्चात आगे है जो कामायनी है, इसमें सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कामायनी में कितने सर्ग हैं। तो चलिए सबसे पहले ये बताइए कि जो कामायनी है इसके काव्यकर्ता कौन है, तो ये हो जाएंगे जयशंकर प्रसाद। और इसका लिखने का प्रकाशन वर्ष क्या है, तो ये 1935 होगा। और जो कामायनी है इसमें है पंद्रह सर्ग, ठीक है ना। पहला सर्ग और अंतिम सर्ग आपको याद रखना है। पहला चिंता है और अंतिम है आनंद। ये बहुत ही परीक्षाओं में पूछा जाता है कि कामायनी का पहला सर्ग कौन सा है, तो ये चिंता हो जाएगा और अंतिम कौन सा होगा, आनंद हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं आपको इस कामायनी के सर्गों को याद करने की एक ट्रिक बता देता हूँ। तो चलिए, ट्रिक इस प्रकार से है। बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का दर्शन को रहस्य से आनंद आया। तो ये ट्रिक है कुछ इस प्रकार से, अगर आपको अच्छी लगती है तो इसे नोट कीजिएगा, फिर इसी प्रकार से आप इसे याद कर सकते हो। तो देखो, चिंता है पहला सर्ग, दूसरा है आशा, तीसरा है श्रद्धा, चौथा है काम, पांचवा है वासना, छठा है लज्जा, सातवां है कर्म, आठवां है ईर्ष्या, नौवां है ईड़ा, दसवां है स्वप्न, ग्यारहवां है संघर्ष, बारहवां है निर्वेद, तेरहवां है दर्शन और जो चौदहवां है ये रहस्य है और अंतिम है आनंद। तो इस प्रकार से कुछ ये ट्रिक है। इसके पश्चात है विषयस्य विषमौषधम, ये किसका नाटक या नाट्य रूप है, तो ये सबसे पहले तो याद रखिएगा ये है भारतेंदु हरिश्चंद्र का। तो इसका जो नाट्य रूप पूछा जाता है, इसका नाट्य रूप होगा भाण, ठीक है ना, भाण इसका नाट्य रूप है और इसका जो प्रकाशन वर्ष है ये अठारह सौ छिहत्तर हो जाएगा। आगे है वैदिकी हिंसा हिंसा न भवति, ये किसकी रचना होगी, भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है और इसका जो नाट्य रूप क्या है, ये प्रहसन है और इसका प्रकाशन वर्ष क्या है, अठारह सौ तिरासी। तो ये जो दोनों प्रश्न हैं अधिकतर पूछे जाते हैं, इसलिए नोट कीजिएगा इनको। आगे है कामना, ठीक है ना, जो कामना नाटक है ये किसका होगा, कामना को आप नाटक भी बोल सकते हो या एकांकी बोल सकते हैं। किसका नाटक या एकांकी होगी ये, तो ये जयशंकर प्रसाद का नाटक या एकांकी है और इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ सत्ताईस, ठीक है। इसके पश्चात आगे देखिए अंधेर नगरी है, अंधेर नगरी का नाट्य रूप क्या है, तो ये प्रहसन हो जाएगा। अगला महत्वपूर्ण पॉइंट है सुनीति कुमार चटर्जी ने अपभ्रंश भाषा और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी को क्या कहा है। जो सुनीति कुमार चटर्जी है इन्होंने अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी को कहा है अवहट्ट। महत्वपूर्ण है ये भी पूछा जा सकता है कि जो अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी को अपहट अवहट्ट किसने कहा है, तो ये सुनीति कुमार चटर्जी ने कहा है। प्रश्न इस प्रकार से भी बन सकता है कि जो अपभ्रंश और आधुनिक आर्य भाषाएं हैं इनकी बीच की कड़ी को क्या कहा जाता है, तो इसे कहा जाता है अवहट्ट, इसे भी याद रखिएगा।
अगला जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, अवहट्ट शब्द का प्रयोग सबसे पहले मिथिला निवासी ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने अपने ग्रंथ वर्ण रत्नाकर में किया था। क्या है दोस्तों? अवहट्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग मिथिला निवासी ज्योतिरीश्वर ठाकुर ने अपने ग्रंथ वर्ण रत्नाकर में किया था। तो देखिए, एक ही लाइन में न जाने आपको कितने प्रश्न बता दिए हैं। इस प्रकार से आपको याद रखना है। आगे इस लाइन के भी आपके प्रश्न बना के देता हूँ। तो देखिए, आपसे ये बनेगा कि जो वर्ण रत्नाकर नामक ग्रंथ है ये किसका है? तो यह है ज्योतिरीश्वर ठाकुर का। ये भी प्रश्न बन सकता है कि जो ज्योतिरीश्वर ठाकुर है इनका संबंध किस स्थान से रहा है? तो ये रहा है मिथिला से। ठीक है, आगे देख लेते हैं। विद्यापति ने अपनी कीर्तिलता की भाषा को अवहट्ट कहा है। तो यहाँ से भी आप प्रश्न बनते हैं कि जो विद्यापति ने अपनी कीर्तिलता की भाषा को क्या कहा है? अवहट्ट कहा है। ठीक है, ये भी प्रश्न बनेगा कि कीर्तिलता की भाषा क्या है? अवहट्ट है। और जो कीर्तिलता के रचनाकार कौन होंगे? विद्यापति होंगे। अगला महत्वपूर्ण टॉपिक है, डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के द्वारा अपभ्रंश और अवहट्ट को एक ही माना गया है। किसने माना है अपभ्रंश और अवहट्ट को एक ही? डॉक्टर भोलानाथ तिवारी के द्वारा अपभ्रंश और अवहट्ट को एक ही माना गया है। आगे है, प्राकृत की तीसरी अवस्था को अपभ्रंश या अवहट्ट कहा जाता है। प्राकृत की तीसरी अवस्था को क्या कहा जाता है? अपभ्रंश या अवहट्ट। आगे है, मध्य भारतीय आर्य भाषा का अंतिम रूप अपभ्रंश है। क्या है? जो मध्य भारतीय आर्य भाषा है इसका अंतिम रूप अपभ्रंश को माना जाता है। पहला रूप कौन सा है? पहला होगा पाली, दूसरा प्राकृत और तीसरा अपभ्रंश। अगला जो मुख्य पॉइंट है ये होगा आपका अपभ्रंश कैसा शब्द है? तो जो अपभ्रंश होगा ये तत्सम शब्द होगा। तो इस प्रकार से भी प्रश्न बनते हैं कि जो अपभ्रंश किस प्रकार का शब्द है, ये तत्सम शब्द होगा। आगे है, अशोक के समय पाली राजभाषा थी। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है ये वाला प्रश्न। अशोक के समय राजभाषा कौन सी थी? तो अशोक के समय राजभाषा थी पाली। अगला महत्वपूर्ण पॉइंट है, अपभ्रंश के भाषिक और व्याकरणिक रूप का स्पष्ट और सुव्यवस्थित विवेचन हेमचंद्र के सिद्ध हेम शब्दानुशासन में मिलता है। किसमें मिलता है? सिद्ध हेम शब्दानुशासन में मिलता है। और ये कब का है? बारहवीं शताब्दी का। यहाँ से भी आपसे सीधा प्रश्न बनेगा कि जो सिद्ध हेम शब्दानुशासन किसकी रचना होगी? तो ये हो जाएगी हेमचंद्र की। और हेमचंद्र का समय क्या है? बारहवीं शताब्दी। अगला और अंतिम महत्वपूर्ण तथ्य है, भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार इतिहास है। क्या है? ये आपके प्रश्न तर्क और स्थापना वाले प्रश्नों में पूछा जाता है। भाषाओं के पारिवारिक वर्गीकरण का आधार किसे कहा जाता है? तो ये इतिहास को कहा जाता है।